Chapter seven class twelfth integration के Exercise 7.2 का क्वेश्चन नंबर 23 और 24 सॉल्व करेंगे हम लोग यहाँ। क्वेश्चन नंबर 23 क्या है, इंटीग्रेशन करना है sine inverse x upon root में one minus x square d x. तो साइन इनवर्स एक्स का अच्छा ये बताओ डिफरेंशिएशन क्या होता है, under root one minus x square होता है, ठीक है। तो पता चल गया हमें किसको टी मानना है, लेट कर लेंगे sine inverse x is equal to t, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे कितना आ जाएगा वन अपान अंडर रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर और डी एक्स बराबर कितना डी टी। आ जाते हैं न्यूमेरिकल पे, integration of sine inverse x upon under root में one minus x square d x बराबर sine inverse x into one upon under root one minus x square d x, ऐसे भी तो लिख सकते हैं, ठीक है ना, लिख सकते हैं। आप क्या करेंगे, साइन इनवर्स एक्स को हमने टी माना है और one upon under root one minus x square d x मिलके क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा, तो यह हो जाएगा टी डी टी, ठीक है। इंटीग्रेशन कर दो तो कितना आ जाएगा, टी की power one plus one upon one plus one plus c, तो आ जाएगा half t square plus c. T की वैल्यू रख देंगे, क्या है टी की वैल्यू, टी की वैल्यू है साइन इनवर्स एक्स, तो साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर प्लस सी हो गया आपका आंसर। बात आ गई समझ में। क्या किया, सवाल दिया गया था साइन इनवर्स एक्स को टी मान लिया, डिफ्रेंसिएशन किया तो one upon root one minus x square d x बराबर डी टी निकला। ये इस तरीके से न्यूमेरिकल लिखा हुआ था, इसको थोड़ा सा सेपरेट कर लिया, साइन इनवर्स एक्स अलग कर लिया तो one upon under root one minus x. अब ये चीज़ें अंडर स्टूडेंट थोड़ा समझना, one upon one minus x square d x है, इसकी जगह पे डी टी रख दिया, इसकी जगह पे टी रख दिया, इंटीग्रेशन कर दिया, टी की फिर वैल्यू रख दी, आंसर आ गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर क्या करेंगे, 24 करेंगे। क्वेश्चन नंबर 24 क्या है, integration of two cos x minus three sine x upon six cos x plus four sine x d x. देखिए सवाल को देखा तो देखते ही हमें पता चल गया यहाँ पे टू कॉमन मिल जाएगा, तो सबसे पहला काम तो टू कॉमन निकाल दो फटाफट, तो नीचे से निकाल दो ना डिनोमिनेटर से, तो वन अपान टू बाहर आएगा। Integration two cos x minus three sine x upon, यहाँ से टू निकाल लिया है बाहर तो आ गया थ्री कास एक्स, यहाँ से भी टू बाहर जा चुके हैं भाई, जब यहाँ से और यहाँ दोनों से निकला था तब बाहर निकला ओवरऑल, तो ये हो गया टू साइन एक्स।
d x. अब क्या करेंगे बेटा बताओ, जो डिनोमिनेटर में लिखा है उसको टी मानेंगे। सर आप ये क्या करते हैं भाई, किसी सवाल में आप जो न्यूमरेटर में लिखा है उसको टी मान लेते हैं, किसी सवाल में आप डिनोमिनेटर में लिखा हुआ टी मान लेते हैं, हमको कैसे पता चलेगा? लल्ला सवाल को देखने से पता चलेगा। पहले वाले सवाल में क्या था, साइन इनवर्स एक्स लिखा था और अंडर रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर लिखा था। जरा वन माइनस अंडर रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करो, बस सोचो, करो नहीं, क्या साइन इनवर्स एक्स मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो नहीं मिलता तो क्या करते, फिर तो उसी को करना था, साइन इनवर्स एक्स को ही मानना था। साइन इनवर्स एक्स को टी मानो, डिफरेंशिएशन करो, सोचो अंडर रूट में one upon one minus x square मिलेगा, मिलेगा, इसलिए माना था। तो ऐसे ही 24 में क्या है सर, इसमें तो ऊपर वाले को करें तो नीचे वाला मिल जाएगा, नीचे वाला करें तो ऊपर वाला मिल जाएगा। ठीक, ऊपर वाला करेंगे मानेंगे तो नीचे वाला मिल जाएगा, नीचे वाला करेंगे तो ऊपर वाला मिल जाएगा, लेकिन क्या वो उस शर्त को सेटिस्फाइड करेगा, कंडीशन को? ऊपर वाला अगर हम मान लेते हैं एक मिनट के लिए टी, तो ये टू माइनस का साइन एक्स आ जाएगा, डिफरेंशिएशन करेंगे जब माइनस थ्री कास एक्स आ जाएगा, तो ये वन अपान में नहीं आया पूरा। देखो डाउट क्लियर करो, two cos x minus three sine x, t मान लिया, ठीक मान लिया। तो अब इसका डिफरेंशिएशन करो, इसका आ जाएगा माइनस का साइन एक्स कास एक्स का डिफरेंशिएशन, डी एक्स आएगा वो बाद में लिखेंगे, माइनस थ्री, इधर कितना आ जाएगा कास एक्स, और इस पूरे में कितना आया डी एक्स बराबर कितना डी टी। अच्छा माइनस कॉमन ले लो, तो ये हो गया two sine x plus three cos x d x बराबर कितना हो गया डी टी। सर मिल तो गया, अरे लल्ला मिला तो, लेकिन ये डी एक्स के साथ में क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई कर रहा है, और डी एक्स के साथ में यहाँ मल्टीप्लाई कौन कर रहा है ये, तो हमें कंडीशन तो न्यूमेरिकल की लगानी है। ये देखो अगर इसको तुम लिख लेते हो इस न्यूमेरिकल को थोड़ा सा, तो ये क्या होगा one upon two integration two cos x minus three sine x, ठीक अलग कर दिया, into one upon three cos x plus two sine x और डी एक्स। अब दो ही कंडीशन है आपके पास, या तो two cos x minus three sine x d x लाओ, अगर डी एक्स के साथ में ये आएगा मल्टीप्लाई वाला लाना चाहते हो तो two cos x minus three sine x लाओ तो वो डी टी में आगे कन्वर्ट होगा, या फिर ये अगर ये चीज तुम्हें मिलती है तो ये one upon three cos x plus two sine x d x होनी चाहिए। समझ गए ना, नीचे वाला पोर्शन होना चाहिए। इसलिए क्या करेंगे हम लोग, नीचे वाला मान लेंगे। ठीक, सोचेंगे कैसे कि नीचे वाला मान लेंगे, क्योंकि यहाँ पे जब हम मानते हैं तो सिर्फ और सिर्फ फंक्शन लिखा होता है, पी अपान क्यू की फॉर्म में तो हम लिखते नहीं हैं, इसलिए हम ऐसे न्यूमेरिकल्स में कोशिश करेंगे डिनोमिनेटर को ही माने।
ठीक है, तभी हमें ऊपर वाला उसके साथ में मल्टीप्लाई करता हुआ दिखेगा। ठीक है, तो ये वाली चीज क्या हो गई, गलत, समझ गए। ये वाला क्या हो गया पोर्शन इतना गलत हो गया। अब क्या करेंगे हम लोग, गलत नहीं हो गया मतलब सेटिस्फाइड नहीं हो रहा। अब हम क्या करेंगे, three cos x plus two sine x को मान लेंगे टी, सवाल लग जाएगा। लेट फिर से काम बढ़ा दिया तुम लोगों ने, three cos x plus two sine x बराबर कितना, टी। तो इसका क्या करेंगे हम लोग, डिफरेंशिएशन, तो कास एक्स का क्या आता है, minus sine x, d x आएगा वो बाद में लिखेंगे। ठीक है, इधर आ जाएगा टू साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कास एक्स, इसके साथ में भी डी एक्स आया, तो इन दोनों के डी एक्स को हमने बाद में एक साथ लिख लिया, बराबर कितना, डी टी। तो अब देखो ध्यान से, ये माइनस का थ्री साइन एक्स हो गया, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं टू कास एक्स, थोड़ा सा एडजस्ट करके two cos x minus three sine x, दिख रहा है, अच्छा ठीक, डी एक्स बराबर कितना, डी टी। अब देखो two cos x minus three sine x d x बराबर क्या हो गया, d t. Two cos x minus three sine x d x मिलके कितना बन जाएगा, d t. Three cos x plus two sine x मिल क्या हो जाएगा, टी। सवाल लग गया, आ जाओ न्यूमेरिकल पे, बराबर one upon two integration half one upon, इसकी जगह पे टी रखोगे तो वन अपान टी हो गया, ये वाला इतना और डी एक्स मिलके क्या बन गया, डी टी। तो ये क्या आ गया, फिर से बता दूं क्या, देखो two cos x minus three sine x d x मिलके हो गया डी टी, और three cos x plus two sine x क्या हो गया, three cos x plus two sine x t हो गया, तो वो टी लिख लिया यहाँ पे। अब इंटीग्रेशन कर दो, क्या आ जाएगा, लॉग टी प्लस सी। अब क्या करेंगे, टी का मान रख देंगे, करेंगे क्या, हाफ लॉग टी मतलब three cos x plus two sine x plus c, ये हो गया आपका आंसर। ये देखो टी का मान ये लेट किया था वही रख दिया। चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में।